नमस्कार, आज के कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। आज की इस परिचर्चा में हम विकास में आकाशवाणी एवं दूरदर्शन की भूमिका, मास मीडिया एवं विकास और विभिन्न कार्यक्रमों पर विस्तार से बात करेंगे। आज की चर्चा में हमारी विशेषज्ञ हैं प्रतीक्षा रम्या और मैं हूँ साक्षी मांडवाल। प्रतीक्षा रम्या ने माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय से पत्रकारिता में मास्टर किया है और स्वतंत्र पत्रकार के तौर पर विभिन्न मीडिया हाउस से जुड़ी हुई हैं। आज की परिचर्चा में हम जिन बिंदुओं पर चर्चा करेंगे, वह इस प्रकार है। विकास में मास मीडिया की भूमिका और महत्व को समझना। समाज में आर्थिक, राजनैतिक और सांस्कृतिक बदलाव लाने में मास मीडिया की भूमिका को समझना। विकास में आकाशवाणी की भूमिका को समझना। विकास में दूरदर्शन की भूमिका को समझना। विकास को हमेशा आधुनिकीकरण, औद्योगिकीकरण, सामाजिक बदलाव, तरक्की और समृद्धि से जोड़ कर देखा जाता है। विकास एक चौतरफा और सतत तरीके से होते रहने वाली प्रक्रिया है। विकास की इस प्रक्रिया में मास मीडिया की बहुत अहम भूमिका होती है। इसके माध्यम से एक समय में बहुत बड़ी संख्या में लोगों के पास संदेश पहुँचाया जा सकता है। मीडिया विकास के लिए व्यक्ति के अंदर परंपरागत रूढ़िवादी सोच को त्याग कर आधुनिकता की तरफ़ अग्रसर होने का आत्मविश्वास और इच्छा जागृत करता है। पिछले कुछ दशकों में वैश्वीकरण और उदारीकरण की वजह से विज्ञान और टेक्नोलॉजी में विकास हुआ है। लोग अब शिक्षा और वैज्ञानिक दृष्टिकोण को ज़्यादा महत्व देते हैं। मीडिया लोगों को देश दुनिया की खबर बताकर उन्हें इस बात का एहसास दिलवाती है कि उनके अंदर कहाँ कमी है और विकसित देश का हिस्सा बनने के लिए कैसे उन कमियों को दूर करना है। विकास में आकाशवाणी की भूमिका। भारत में रेडियो ब्रॉडकास्टिंग की शुरुआत आज़ादी से पहले छोटे छोटे रेडियो क्लब के रूप में शुरू हुई थी। भारत में रेडियो पहले इंडियन स्टेट ब्रॉडकास्टिंग सर्विस के नाम से चलता था। 1936 में इसका नाम बदलकर ऑल इंडिया रेडियो कर दिया गया था। रेडियो मास मीडिया का सबसे प्रभावशाली माध्यम बनकर उभरा था, क्योंकि इसकी पहुँच उन दूर दराज के इलाकों तक थी और आज भी है, जहाँ न्यूज़पेपर और मैगजीन नहीं पहुँच सकते। आज़ादी के बाद भारत में पूरे छः रेडियो स्टेशन थे, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, मद्रास, तिरुचिपल्ली और लखनऊ।
उन्नीस सौ बहत्तर में आकाशवाणी के कमर्शियल चैनल विविध भारती के चालू होने के बाद लोगों के बीच रेडियो जनसंचार का एक महत्वपूर्ण और रोचक माध्यम बनकर उभरा। आज़ादी के बाद भारत आर्थिक परेशानियों के साथ साथ गरीबी, भुखमरी और बेरोजगारी का शिकार हो चुका था। उस वक्त सरकार का मुख्य उद्देश्य लोगों को अपनी नीतियों के विषय में जानकारी देना था। ऐसे में आकाशवाणी लोगों तक जानकारी पहुँचाने का सबसे प्रभावशाली माध्यम साबित हुआ था। आकाशवाणी पर समाज के हर वर्ग को टारगेट करके विभिन्न कार्यक्रम राष्ट्रीय और स्थानीय भाषाओं में प्रसारित किए जाते रहे हैं। देश के हर कोने तक सूचना और जानकारी पहुँचाने के उद्देश्य से आकाशवाणी की सेवाएँ चार भागों में बटी हुई हैं। राष्ट्रीय सेवा, स्थानीय सेवा, क्षेत्रीय सेवा और अंतर्राष्ट्रीय सेवा। उन्नीस सौ बावन में आकाशवाणी पर कई राष्ट्रीय कार्यक्रम शुरू किए गए, जिनका मुख्य उद्देश्य लोगों को विकास के लिए जागरूक करने के साथ-साथ उन्हें विभिन्न विषयों पर जानकारी देना था। आकाशवाणी का सबसे बहुचर्चित कार्यक्रम आर्थिक मुद्दों पर बनाए जाने वाले रेडियो ड्रामा था। रेडियो ड्रामा के द्वारा लोगों तक सरकार की नीतियों की जानकारियों के साथ-साथ उन्हें सामाजिक मुद्दों और सामाजिक कुरीतियों के विषय में जागरूक किया जाता था। राष्ट्रीय सेवा की शुरुआत द्वितीय विश्व युद्ध के समय हुई थी। आकाशवाणी के न्यूज़ सर्विस डिवीज़न का मुख्य उद्देश्य समाचार के साथ-साथ न्यूज़ रील, मुख्य खबरों पर विशेषज्ञों के कमेंट, सामान्य ज्ञान पर कार्यक्रम और करंट अफेयर पर कार्यक्रम प्रसारित करना था। इन कार्यक्रमों के ज़रिए सरकार और आकाशवाणी का मुख्य उद्देश्य लोगों तक जानकारियाँ पहुंचाना था और उन्हें समाज और देश विदेश में हो रहे नवीनीकरण से अवगत कराना था। आकाशवाणी की क्षेत्रीय सेवा का मुख्य उद्देश्य प्रमुख सांस्कृतिक और भाषाई समूह के लोगों की ज़रूरतों को पूरा करना और उनकी समस्याओं को हल करना होता है। इन केंद्रों से राष्ट्रीय खबरों और दूसरे राष्ट्रीय कार्यक्रमों के अलावा क्षेत्रीय भाषाओं में समाज के विभिन्न वर्ग, किसान, महिलाओं, बच्चों, युवा, बुजुर्ग आदि के लिए कार्यक्रम प्रसारित किए जाते हैं। साथ ही राष्ट्रीय कार्यक्रमों को क्षेत्रीय भाषाओं में भी प्रसारित किया जाता है। आकाशवाणी द्वारा स्थानीय सेवा की शुरुआत की वजह से शिक्षा और विकास के क्षेत्र में बहुत उल्लेखनीय कार्य हुए थे। आकाशवाणी की इस सेवा की सबसे बड़ी खासियत थी कि इसमें स्थानीय लोगों की भागीदारी थी। एक समाज के विकसित होने के लिए यह ज़रूरी है कि वहाँ के लोग अपनी समस्या सामने रखने में सक्रिय भागीदारी दिखाएँ। आकाशवाणी ने अपने स्थानीय सेवा के ज़रिए सूचना के माध्यम से लोगों का आत्मविश्वास बढ़ाने में सक्रिय भूमिका निभाई है और सरकार और विशेषज्ञों तक अपनी समस्या पहुँचाने में मदद की है।
लोकल रेडियो स्टेशन के माध्यम से गैर सरकारी संस्थानों ने समाज के उत्थान के लिए कुछ महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं। उदाहरण के तौर पर कोलकाता से चेतना और पटना से रवि भारती नाम के गैर सरकारी संस्थान अडल्ट एजुकेशन पर कार्यक्रम रिकॉर्ड करवाते हैं, जो आकाशवाणी के विभिन्न स्टेशनों से प्रसारित किया जाता है और अडल्ट एजुकेशन जैसे संवेदनशील सामाजिक मुद्दे पर जानकारियाँ प्रदान की जाती हैं। आकाशवाणी की अंतर्राष्ट्रीय सर्विस के माध्यम से विदेशों की खबरों को प्रसारित किया जाता है। आकाशवाणी की इस सेवा के माध्यम से हम घर बैठे विदेशी रेडियो सेवा जैसे कि Voice of America, Radio Moscow BBC, Radio of Beijing आदि सुन सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सेवा के माध्यम से हम विकसित देशों की संस्कृति और परंपराओं के साथ उनके देश में हो रहे विकास और प्रगति से जुड़ी जानकारियाँ भी प्राप्त कर पाते हैं। विकास में दूरदर्शन की भूमिका। सार्वजनिक प्रसारण सेवा के तौर पर भारत में दूरदर्शन की शुरुआत 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ में प्रायोगिक आधार पर हुई थी। दूरदर्शन का मुख्य उद्देश्य लोगों को सामाजिक, आर्थिक परिवर्तन, राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देने के लिए जागरूक करना, वैज्ञानिक दृष्टिकोण को प्रोत्साहन देना, विज्ञान और टेक्नोलॉजी के विषय में जानकारी देना, आबादी पर नियंत्रण और परिवार कल्याण की योजनाओं के विषय में जानकारी देना, महिलाओं के स्वास्थ्य और अधिकारों से जुड़ी जानकारियाँ देना, खेल और देश की सांस्कृतिक विरासत के विषय में जानकारी देना, शिक्षा के क्षेत्र से जुड़ी जानकारियाँ देना आदि था। उन्नीस सौ बयासी में दूरदर्शन राष्ट्रीय प्रसारक के तौर पर सामने आया। 26 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ को कृषि दर्शन सबसे पहला कार्यक्रम दूरदर्शन पर प्रसारित किया गया। इसमें किसानों को खेती से जुड़ी जानकारियों के साथ-साथ खेती करने के नए वैज्ञानिक तरीके और खाद के विषय और प्रयोग के बारे में बताया जाता था। वर्तमान समय में दूरदर्शन पूरे 21 चैनल संचालित करता है, जिसमें से डीडी नेशनल और डीडी न्यूज़ मुख्य चैनल हैं। इसके साथ ही दूरदर्शन के 11 क्षेत्रीय भाषा के सैटेलाइट चैनल, एक अंतर्राष्ट्रीय channel, sports channel, DD sports, Rajya Sabha और लोकसभा चैनल और मनोरंजन चैनल डीडी दो शामिल हैं। 2003 में डीडी न्यूज़ की शुरुआत हुई थी, जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय खबरों के साथ-साथ सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक और सांस्कृतिक मुद्दों पर कार्यक्रमों का प्रसारण करता है। आज दूरदर्शन भारत का सबसे बड़ा प्रसारण करता है और इसकी पहुंच बाकी चैनलों की तुलना में सबसे ज़्यादा है। आज भी देश के गाँव और दूर दराज के इलाकों में जहां प्राइवेट चैनल नहीं पहुंच पाए हैं, वहां दूरदर्शन अपनी सेवाओं के माध्यम से मनोरंजन करने के साथ-साथ लोगों को शिक्षित करने, जागरूक करने और जानकारी प्रदान करने की भूमिका बखूबी निभा रहा है।
देश में विकास की ज़रूरत को देखते हुए दूरदर्शन ने 2001 में विकास संचार विभाग शुरू किया था। यह फैसला देश के हर कोने तक सरकार की नीतियाँ और योजनाओं की जानकारी और सूचना पहुँचाने के लिए लिया गया था। राष्ट्रीय दर्शकों के साथ साथ दूरदर्शन ने स्थानीय और क्षेत्रीय समूह के लोगों की ज़रूरतों और समस्याओं का भरपूर ध्यान रखा है। जनता के हित के लिए कार्य कर रहे विभिन्न मंत्रालयों की ज़रूरतों को देखते हुए दूरदर्शन का विकास संचार विभाग फिक्शन और नॉन फिक्शन दोनों प्रारूप में कार्यक्रमों का प्रसारण करता है। अभी तक दूरदर्शन के विकास संचार विभाग अलग अलग सरकारी मंत्रालयों के साथ मिलकर स्वास्थ्य, परिवार कल्याण, स्वच्छता, ग्रामीण विकास, बिजली उत्पादन, पेट्रोलियम संरक्षण, कॉरपोरेट से जुड़े मुद्दों, वातावरण संरक्षण आदि पर कार्यक्रम प्रसारण कर चुका है। इसके साथ ही दूरदर्शन ने सामाजिक मुद्दों पर कई महत्वपूर्ण अभियानों के माध्यम से लोगों को पुरानी रूढ़िवादी परंपराओं को तोड़ते हुए नई सोच अपनाने और वैज्ञानिक दृष्टिकोण रखने के लिए जागरूक किया है। जैसे पहले हमारे देश में लड़कियों की शिक्षा को महत्व नहीं दिया जाता था। माता पिता उन्हें घर के कामों पर ज़्यादा ध्यान देने के लिए कहते थे और उनकी शादी भी जल्दी कर दी जाती थी। दूरदर्शन ने अपनी बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ अभियान के माध्यम से भारतीय समाज में लड़कियों की पढ़ाई और हर क्षेत्र में उनके बराबरी के अधिकार के मुद्दे को लेकर समाज में जागरूकता फैलाने का बहुत महत्वपूर्ण कार्य किया है। दूरदर्शन के विकास संचार विभाग के मुख्य अभियान इस प्रकार हैं। ग्रामीण विकास से जुड़ा जागरूकता अभियान, मनरेगा, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, इंदिरा आवास योजना। वित्त मंत्रालय के इनकम टैक्स, कस्टम टैक्स और एडवांस टैक्स से जुड़े जागरूकता अभियान। महिला एवं बाल कल्याण मंत्रालय का खान पान पोषण और महिला अधिकारों से जुड़ा जागरूकता अभियान। कृषि क्षेत्र से जुड़े जागरूकता अभियान, किसान कॉल सेंटर, किसान विकास पत्र खाद से जुड़ी नई जानकारियाँ एवं उन्हें प्रयोग करने के तरीके, किसान क्रेडिट कार्ड के विषय में जानकारी, कीटनाशक दवाइयों से जुड़ी जानकारी एवं उन्हें प्रयोग करने के तरीके आदि। अल्पसंख्यकों के हितों से जुड़े जागरूकता अभियान, प्री और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप कार्यक्रम, सबका साथ, सबका विकास एवं विकलांगों के कल्याण और अधिकारों से जुड़ी जानकारियाँ एवं सूचना। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण के क्षेत्र में दूरदर्शन ने 2002 में कल्याणी अभियान के माध्यम से देश में स्वास्थ्य एवं विभिन्न सामाजिक मुद्दों को लेकर जागरूकता फैलाने की पहल की थी। दूरदर्शन के 21 केंद्रों से 2002 से लेकर 2010 तक 9009 से ऊपर एपिसोड प्रसारित किए गए थे, जिनका मुख्य उद्देश्य लोगों तक नई जानकारियाँ पहुंचाना था। दूरदर्शन के विकास संचार विभाग ने स्वस्थ भारत आरोग्य भारतम नाम से दुनिया का सबसे बड़ा स्वास्थ्य अभियान चलाया था।
इस अभियान से जुड़े तेरह हज़ार से ऊपर एपिसोड दूरदर्शन के तीस केंद्रों से बीस भाषाओं और तीन बोलियों में प्रसारित किए जा चुके हैं। 20 सितंबर 2013 को दूरदर्शन ने निर्मल भारत अभियान की शुरुआत की, जिसका मुख्य उद्देश्य लोगों को सिर्फ़ साफ़ सफ़ाई और कचरा प्रबंधन के विषय में जानकारी देना था। साथ ही लोगों को खुले में शौच से होने वाले बीमारियों के विषय में भी जागरूक कराना था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सैफरान क्रांति को बढ़ावा देने में भी दूरदर्शन अहम भूमिका निभा रहा है। इस अभियान का मुख्य उद्देश्य ऊर्जा संरक्षण है। दूरदर्शन ने इस योजना के विषय में लोगों तक सूचना पहुँचाने के लिए 21 फरवरी 2015 को अक्षय ऊर्जा अभियान शुरू किया है। कार्यक्रमों के माध्यम से दूरदर्शन ने एक ऐसा मंच तैयार किया है, जहाँ ऊर्जा संरक्षण और ऊर्जा के अक्षय स्रोतों के प्रयोग और बचाव से संबंधित समस्या और प्रगतिशील विचारों पर चर्चा की जाती है। नस्लीय भेदभाव जैसी सामाजिक कुरीति पर लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से दूरदर्शन साथी हाथ मिलाना नाम से नया अभियान शुरू करने जा रहा है। इस अभियान के माध्यम से प्रवासी अपने अनुभवों को बांटते हुए सरकार और समाज के सामने अपनी समस्याएँ रख सकेंगे। समस्याओं और अनुभवों के साथ साथ देश में उनके लिए करियर और बाकी चीज़ों से जुड़े अवसर के मुद्दों पर भी चर्चा की जाएगी। मास मीडिया एवं विकास और विभिन्न कार्यक्रम। मास मीडिया के माध्यम से संदेश प्राप्त करने वाला एक व्यक्ति समूह या जनसाधारण भी हो सकता है। मीडिया माध्यमों के संचालनकर्ता को संदेश प्राप्त करने वाले के विषय में पूरी जानकारी होनी चाहिए। उन्हें यह पता होना चाहिए कि समाज के किस वर्ग तक अपनी बात पहुंचाना चाहते हैं और उनके सामाजिक, सांस्कृतिक और पारंपरिक मूल्य क्या हैं। कोई भी व्यक्ति या समूह उन विचारों और मूल्यों को आसानी से नहीं अपनाता जो उसकी सदियों से चले आ रहे मूल्यों को चुनौती दे। अपने संदेश के माध्यम से जागरूकता फैलाने से पहले टारगेट वर्ग की साक्षरता दर पता होना चाहिए। संदेश देते वक्त इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि माध्यम स्थानीय लोगों के लिए सुविधाजनक हो और संदेश देने वाले को लोगों की परंपरा और भाषा के बारे में पूरा ज्ञान हो। विकास से जुड़े अभियान मुख्यतः इसी कारण से सफल नहीं हो पाते क्योंकि संदेश और संदेश पहुँचाने का माध्यम स्थानीय स्तर पर उपयुक्त नहीं होता। अब जानते हैं कि मास मीडिया के माध्यम किस तरह से समाज में बदलाव और विकास लाने का काम करते हैं। वॉचमैन, चौकीदार, मास मीडिया के माध्यम से ही हम जान पाते हैं कि हमारे आसपास देश दुनिया में क्या घटित हो रहा है। इनके द्वारा लिखी या दिखाई जाने वाली खबरें हमारी जानकारी बढ़ाने के साथ साथ हमारी सोच को भी एक नई दिशा देती हैं।
मास मीडिया के मुख्यतः चार उद्देश्य होते हैं: जानकारी देना, शिक्षित करना, मनोरंजन करना और विश्वास दिलाना। इन चार उद्देश्यों की वजह से ही मास मीडिया को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है। मीडिया की समाज के प्रति कुछ नैतिक जिम्मेदारियाँ बनती हैं कि लोगों तक कौन सी खबर पहुंचनी चाहिए और कौन सी नहीं। मीडिया इस बात का पूरा ध्यान रखता है कि ऐसी कोई भी खबर लोगों के बीच ना आए जो उनको असल मुद्दे और सच्चाई से दूर रखते हुए समाज में अराजकता फैलाने का काम करे। मीडिया जानकारी देने के साथ साथ अपने देश की मजबूती और कमजोरियों से रूबरू करवाता है। मास मीडिया दूरी और समय सीमा को खत्म करता है। मीडिया हमें वहाँ लेकर जाता है जहाँ हम सशरीर मौजूद नहीं रह सकते। हम घर बैठे रेडियो, टेलीविज़न और न्यूज़पेपर के माध्यम से दुनिया के हर कोने में घट रही घटना के विषय में जान सकते हैं। दूरी और समय सीमा को खत्म करते हुए मीडिया ने पूरी दुनिया को एक वैश्विक गाँव के रूप में पिरो दिया है। मीडिया विकासशील देश के लोगों को दूसरे विकसित देश के लोगों के रहन सहन, उनकी परंपरा और मूल्यों के बारे में बताता है। मीडिया समाज को गलत अवधारणाओं से मुक्त कर पारंपरिक समाज को एक आधुनिक और विकसित समाज में परिवर्तित करता है। एक विकासशील देश की प्रगति के लिए मीडिया का होना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि वो लोगों में संवेदना के गुण को बढ़ावा देता है। डैनियल लर्नर का कहना है कि जब तक व्यक्ति अपने आप को दूसरे विकसित समाज के व्यक्ति की जगह पर रखकर नहीं देखेगा, तब तक उसका विकास नहीं हो सकता। आधुनिक समाज में लोग मीडिया के ज़रिए सरकार तक अपनी बात पहुँचाने में हिचकिचाते नहीं हैं। मीडिया समाज की महत्वपूर्ण बातों पर लोगों का ध्यान केंद्रित करता है। जब एक पारंपरिक समाज विकास के मार्ग पर आगे बढ़ता है, तब वो मीडिया के ऊपर निर्भर होते जाता है। मीडिया विकासशील देश के लोगों को बताता है कि उनके लिए कौन सा प्रतिनिधि सही है और कौन गलत। लोकतंत्र में सरकार लोगों के द्वारा चुनी जाती है और मीडिया के माध्यम से हम अपने प्रतिनिधि के विषय में अच्छी तरह जान पाते हैं। साथ ही हमारा प्रतिनिधि भी मीडिया के ज़रिए हमें ये संदेश दे पाता है कि वो हमारे विकास और प्रगति के लिए क्या कदम उठाएगा। मीडिया लोगों में महत्वाकांक्षा की भावना पैदा करता है। एक विकसित समाज का हिस्सा बनने के लिए खुद को वहाँ के लोगों के रहन सहन के अनुसार ढाल कर देखना ज़रूरी होता है। मीडिया विकासशील समाज को जानकारी के माध्यम से जागरूक होने की और मेहनत करके कुछ नया पाने के लिए प्रेरित करता है। न्यूज़पेपर, रेडियो, टेलीविज़न, मैगजीन और बाकी मीडिया के माध्यमों में आने वाले विज्ञापनों और खबरों के ज़रिए हमें बाहर की दुनिया में हो रही नई चीज़ों और आविष्कारों के बारे में पता चलता है।
व्यक्ति की आगे बढ़ने की इच्छा अपने आसपास के लोगों की भी ज़िंदगी बदलती है। जब लोग ज़्यादा कमाते हैं, तब उनका रहन सहन अच्छा होता है। वो अपनी आगे आने वाली पीढ़ी को अच्छी शिक्षा दिलवा पाते हैं और इस तरह से एक सभ्य और शिक्षित समाज का निर्माण होता है। जिन इच्छाओं को वो खुद पूरा नहीं कर पाते, उसकी मांग वो सरकार से करते हैं। इच्छाओं की पूर्ति न होने पर लोगों के बीच असंतोष की भावना भी फैल सकती है। इसलिए इच्छाओं का जागना और लोग असल में क्या हासिल कर सकते हैं, इन दोनों के बीच अच्छा तालमेल होना चाहिए। मास मीडिया इंटरपर्सनल संचार प्रक्रिया को प्रभावित करती है। इंटरपर्सनल संचार प्रक्रिया दो लोगों के बीच होती है। अब यहाँ समझने वाली बात यह है कि मीडिया किस तरह से इस तरह के संचार प्रक्रिया को प्रभावित करते हुए समाज को विकास की तरफ़ ले जाती है। मान लीजिए कि गाँव में एक कोई ऐसा व्यक्ति है जिसका लोगों पर बहुत प्रभाव है। सब उसकी बात सुनते हैं और किसी काम को करने से पहले उसकी राय या सहमति लेनी ज़रूरी समझते हैं। बाकी लोगों की तुलना में वो सबसे ज़्यादा मीडिया का इस्तेमाल करता है और ज़्यादा जानकारी होने की वजह से उसका व्यक्तित्व काफ़ी प्रभावशाली होता है। समाज में ऐसे लोगों को ओपिनियन लीडर कहते हैं। कई बार जब मीडिया लोगों तक सीधा नहीं पहुँच पाता, तब इन्हीं ओपिनियन लीडर के ज़रिए वो लोगों तक अपना संदेश पहुंचाता है। विकासशील देशों में मीडिया का ऐसे इंटरपर्सनल माध्यमों को मज़बूत करना एक प्रभावशाली लीडरशिप की नींव तैयार करता है। मास मीडिया शिक्षक का काम करता है। जानकारी समाज में ऐसा माहौल पैदा करती है जिससे लोग नई तकनीकों और बदलावों को नए नज़रिए के साथ अपनाते हैं। जानकारी की ताकत से लोग बहुत सहजता और आत्मविश्वास के साथ देश की प्रगति में अपना योगदान दे पाते हैं। ठोस बदलाव से पहले लोगों का योग्य होना ज़रूरी होता है और इसके लिए देशव्यापी तौर पर शिक्षा और ट्रेनिंग प्रोग्राम की ज़रूरत होती है। विकासशील देश की प्रगति में लोगों को शिक्षित और योग्य बनाने में मीडिया का बहुत बड़ा योगदान होता है। विज्ञान और तकनीक के क्षेत्र में प्रगति का प्रभाव शिक्षा के क्षेत्र में भी देखने को मिलता है। आज के समय में विकसित देशों के स्कूल और कॉलेजों में पढ़ाने के लिए नई तकनीकों का प्रयोग किया जाता है। न्यूज़पेपर किताबों, मैगज़ीन से हम हर जानकारी को विस्तार से जान पाते हैं। रेडियो में टेलीविज़न की तरह विजुअल्स और न्यूज़पेपर और किताबों की तरह बातें कहने का बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं होता है। इसके बावजूद भी रेडियो ने पर्सनल माध्यम होने की वजह से विकासशील देशों में लोगों तक जानकारी पहुंचाकर विकास प्रक्रिया में अहम भूमिका निभाई है।
सारांश, पिछले कुछ दशकों में विकास शब्द उभर कर आया है और इस अवधारणा को लेकर अलग-अलग विद्वानों का अपना दृष्टिकोण है। विकास एक चौतरफा और सतत तरीके से होते रहने वाली प्रक्रिया है, जिसका बुनियादी अर्थ मानव का विकास है। किसी भी समाज और देश का पूर्ण रूप से विकास होने के लिए उसका सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक विकास का एक साथ होना ज़रूरी होता है। विकसित देश का हिस्सा होने के लिए वहाँ के लोगों की सोच का प्रगतिशील होना और राजनैतिक और सामाजिक फैसलों में सहभागिता होना ज़रूरी होता है। इसके लिए लोगों के पास जानकारी, नई सूचनाएँ और वैज्ञानिक दृष्टिकोण होना ज़रूरी है। विकास की प्रक्रिया में मास मीडिया की बहुत अहम भूमिका होती है। मीडिया के माध्यम से एक समय में बहुत बड़ी संख्या में लोगों के पास संदेश पहुँचाया जा सकता है। व्यक्ति के पास अगर देश दुनिया की जानकारी ना हो और उसे अपने विचारों को व्यक्त करने का मौका ना मिले तो उसका सामाजिक और मानसिक विकास नहीं हो पाता। मीडिया व्यक्ति के अंदर परंपरागत रूढ़िवादी सोच को त्याग कर आधुनिकता के तरफ अग्रसर होने का आत्मविश्वास और इच्छा जागृत करता है। मीडिया सरकार और आम जनता के बीच एक मजबूत कड़ी का काम करते हुए लोगों तक सही जानकारी पहुंचाता है। इससे लोगों का ज्ञान और तर्कशीलता बढ़ती है। भारत जैसे विकासशील देश में मीडिया की भूमिका बहुत अहम रही है। संस्कृति, परंपराओं, रीति रिवाजों, धर्मों और भाषाओं के क्षेत्र में हमारा देश विविधताओं से भरा हुआ है। कोई भी नई सोच जो धार्मिक मूल्यों का हनन करते हुए विकास लाने की कोशिश करती है, उसे हमारे देश में अपनाना इतना आसान नहीं होता। ऐसे में भारत में विकास प्रक्रिया को गति देना आसान नहीं रहा है। पिछले कुछ दशकों में वैश्वीकरण और उदारीकरण की वजह से विज्ञान और टेक्नोलॉजी में विकास हुआ है और लोगों के सोच में भी बदलाव आया है। लोग अब शिक्षा और वैज्ञानिक दृष्टिकोण को ज़्यादा महत्व देते हैं। मीडिया लोगों को देश दुनिया की खबर बताकर उन्हें इस बात का एहसास दिलवाती है कि उनके अंदर कहाँ कमी है और इन कमियों को कैसे दूर करना है। आज की इस परिचर्चा में हमने जिन बिंदुओं पर चर्चा की वह इस प्रकार है। विकास में मास मीडिया की भूमिका और महत्व को समझना। समाज में आर्थिक, राजनैतिक और सांस्कृतिक बदलाव लाने में मास मीडिया की भूमिका को समझना। विकास में आकाशवाणी की भूमिका को समझना। विकास में दूरदर्शन की भूमिका को समझना। अब इस विषय पर आज की हमारी चर्चा यहीं पर समाप्त करते हैं। इस विषय से जुड़े आपके प्रश्न और सुझाव हमेशा आमंत्रित हैं। नमस्कार।